गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम सभी पढ़ेंगे अध्याय नौ, जिसका नाम है अभिकारी शब्द। हम इस पाठ को पढ़ेंगे तभी हम जानेंगे अभिकारी शब्द क्या होता है और फिर किसे कहते हैं। बच्चों, अब तक आपने पढ़ा कि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण तथा क्रिया शब्दों में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण विकार आ जाता है। ये विकारी शब्द कहलाते हैं। लेकिन कुछ शब्द ऐसे भी हैं जिन पर लिंग, वचन, काल आदि का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, इन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। और अविकारी शब्दों को अव्यय भी कहते हैं। अब विकारी शब्द क्या होते हैं? ऐसे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या क्रिया के शब्द जिन पर लिंग, वचन, कारक आदि के कारण विकार मतलब आदि के कारण बदलाव आता है, उनका स्वरूप बदल जाता है, वे विकारी शब्द कहलाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे शब्द होते हैं संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण की जिन पर लिंग, वचन, काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वो नहीं बदलते, जैसे कि ज्यों के त्यों रहते हैं, वो हमारे अविकारी शब्द कहलाते हैं। अविकारी शब्दों को हम अव्यय भी कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि जिन शब्दों में लिंग, वचन, काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं आता, उन्हें हम अविकारी शब्द कहते हैं। ऐसे शब्द जिस पर लिंग, वचन, काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं आता तो वो क्या कहलाते हैं हमारे अविकारी शब्द। एक बहुत साधारण सा उदाहरण मैं आपके लिए देती हूँ, जैसे कि रीना पढ़ती है, हम लिखेंगे रीना पढ़ती है। अब हम लिखें अमन पढ़ता है, तो आपने देखा मैंने लिखा, मैंने कहा रीना पढ़ती है, तो जब वहाँ पर स्त्रीलिंग है रीना तो पढ़ती है क्रिया। अब हम कहते हैं अमन पढ़ता है, तो जैसे ही हमने कहा अमन पढ़ता है तो हमारी क्रिया क्या पढ़ती की जगह पढ़ता हो गया। इसका मतलब क्रिया क्या है, हमारा विकारी शब्द है। अब हम कहें रीना प्रतिदिन पढ़ती है, अमन प्रतिदिन पढ़ता है, तो प्रतिदिन कैसा शब्द होगा? प्रतिदिन होगा हमारा अभिकारी शब्द, क्योंकि प्रतिदिन ऐसा शब्द है जिस पर ना ही तो स्त्रीलिंग के बदलने से, लिंग के बदलने से प्रभाव पड़ा, इसलिए ये हमारा क्या हुआ, अभिकारी शब्द हुआ। अब अभिकारी शब्दों के भेद, अभिकारी शब्द निम्नलिखित चार प्रकार के होते हैं। कितने? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। पहले हम पढ़ेंगे क्रिया विशेषण। अब क्रिया विशेषण किसे कहते हैं, ध्यान से सुनिए। कछुआ धीरे धीरे चलता है, सैनिक वीरतापूर्वक लड़ते हैं, रोहन प्रतिदिन नहाता है। बच्चों, आपने देखा कि धीरे धीरे शब्द चलना क्रिया की, वीरतापूर्वक शब्द लड़ना क्रिया की तथा प्रतिदिन शब्द नहाना क्रिया की विशेषता बता रहा है। ये क्रिया विशेषण मतलब ऐसे शब्द जो क्रिया की विशेषता बताते हैं वो क्या कहलाते हैं, क्रिया विशेषण। अतः हम कह सकते हैं जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें हम क्रिया विशेषण कहते हैं।
अब क्रिया विशेषण के भेद क्या हैं? क्रिया विशेषण के निम्नलिखित चार भेद होते हैं। कौन कौन से? स्थानवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। पहले पढ़ेंगे स्थानवाचक। जो शब्द क्रिया के होने या करने का स्थान बताते हैं, वे हमारे स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जो स्थान या जगह को दर्शाते हैं, वो हमारे स्थानवाचक कहलाते हैं। जैसे कि रेणु भीतर सो रही है, मनु इधर बैठ जा। अब इधर और भीतर ये क्या है? ये स्थान को प्रदर्शित करते हैं। अन्य स्थानवाचक क्रिया विशेषण कौन से हैं? यहाँ, वहाँ, आगे, पीछे, अंदर, बाहर आदि। ये सब क्या है? हमारे क्रिया विशेषण शब्द, स्थानवाचक क्रिया विशेषण शब्द हैं। नंबर दो, कालवाचक क्रिया विशेषण। जो शब्द क्रिया के होने का समय बताते हैं, मतलब ऐसे शब्द जो क्रिया के होने का समय बताएँ, टाइम बताएँ, वो हमारा कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे रोहन कल दिल्ली जाएगा, माताजी आज आ जाएँगी। तो आज और कल ये क्या है? हमारा स्थान बताता है। अन्य कालवाचक क्रिया विशेषण कौन से हैं? अब, जब, तब, कल, परसों, रोजाना, आजकल, प्रतिदिन, ये सब क्या है? हमारे कालवाचक क्रिया विशेषण हैं। नंबर तीन, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। जिन शब्दों से क्रिया की मौप माप तौल का पता चलता है वह परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे कम खाया करो, भारती ने खूब तरबूज खाया, मतलब परिमाण कोई मात्रा को दर्शाते हैं। ये शब्द क्या कहलाते हैं? परिमाणवाचक। कुछ अन्य परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कौन से? जैसे ज़्यादा, काफ़ी, इतना, उतना, केवल, मात्र, लगभग आदि। जो मात्रा को प्रदर्शित करें वो हमारे परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। रीतिवाचक क्रिया विशेषण, जिन शब्दों से क्रिया के होने की रीति का पता चले। रीतिवाचक जैसे कि घोड़ा तेज दौड़ता है, आपको ध्यान पूर्वक पढ़ना चाहिए, तो ये शब्द हमारे क्या कहलाते हैं? रीतिवाचक। अन्य रीतिवाचक ध्यान से, रोते रोते, अचानक, जल्दी, धड़ाधड़, ये सारे शब्द हमारे क्या होते हैं? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। नंबर दो, संबंध बोधक। अब संबंध बोधक कौन सा है? टोकरी में फल रखे हैं, पेड़ पर चिड़िया बैठी हैं, मेज के नीचे चूहा है। आपने देखा उपयुक्त वाक्यों में शब्द में में, पर, के नीचे वाक्य अन्य संज्ञा शब्दों के बीच संबंध प्रकट कर रहे हैं। व्याकरण में इन शब्दों को संबंध बोधक शब्द कहते हैं। अतः हम सब कह सकते हैं जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका संबंध वाक्य अन्य शब्दों के साथ प्रकट करते हैं वह संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं। ऐसे शब्द जो दूसरे के साथ संबंध प्रकट करें, जैसे कि मेज पर फल है। तो फल और मेज के बीच कौन सा संबंध है? पर। तो ये हमारा पर क्या कहलाएगा? संबंध बोधक अव्यय। अब कुछ अन्य संबंध बोधक अव्यय कौन से? जैसे के ऊपर, के नीचे, के बीच, के सामने, के अंदर, से दूर, के पास, के बाहर, के साथ, के मारे, की ओर, की तरह, की तरफ़, के बिना, के सहारे आदि। ये सब क्या है? संबंध बोधक अव्यय। अधिकतर संबंध बोधक अव्यय कारक चिन्हों के साथ प्रयोग किए जाते हैं। किसके साथ प्रयोग किए जाते हैं? कारक चिन्ह। हमारे कारक चिन्ह हम पहले पढ़ चुके हैं, जैसे कर्ता ने, कर्म को, करण से, ये सारे क्या हमारे कारक चिन्ह और यही संबंध बोधक चिन्ह कारक चिन्हों के साथ प्रयोग किए जाते हैं। नंबर तीन, समुच्चय बोधक। अब समुच्चय बोधक ध्यान से पढ़िए। राम और श्याम विद्यालय जा रहे हैं, कॉफ़ी पियोगे या चाय? मैं बीमार था इसलिए कल पढ़ने नहीं आया। बच्चों, आपने देखा कि ऊपर दिए गए वाक्यों में आए शब्द और या तथा इसलिए दो शब्दों दो शब्दों, दो उपवाक्यों तथा वो दो वाक्यों को जोड़ रहे हैं, ये समुच्चय बोधक इन्हें योजक भी कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि जो शब्द वाक्य पदों, उपवाक्यों या वाक्यों को जोड़ते हुए समुच्चय बोधक कहलाते हैं। ऐसे शब्द जो दो वाक्यों को या दो संज्ञा शब्दों को या दो पदों को जोड़ो, वो क्या कहलाते? समुच्चय बोधक कहलाते। जैसे कि राम और श्याम, तो दो संज्ञा शब्दों को किसने जोड़ा? राम और श्याम, और ने जोड़ा। कॉफ़ी पियोगे या चाय, तो दो पद किसने जोड़े? यानी मैं बीमार था इसलिए कल नहीं पढ़ने आया, तो दो वाक्य किसने जोड़े? इसलिए। तो ऐसे शब्द क्या कहलाते? समुच्चय बोधक या इन्हें योजक भी कहते हैं। कुछ अन्य समुच्चय बोधक अव्यय कौन कौन से? यद्यपि, तथा, तदापि, एवं, अथवा, की, किंतु, परंतु, लेकिन, चूंकि, ताकि, अन्यथा, मगर आदि। आइए इसी प्रकार के कुछ और उदाहरण भी देखते हैं। दादाजी दादाजी बाजार से दूध तथा चीनी लाए, तो क्या लेके आए? दूध तथा चीनी। तथा क्या होगा हमारा? समुच्चय बोधक। तेज वर्षा होने लगी और किसान खुश हो गया, किसने जोड़ा? और ने, तो और क्या हुआ? समुच्चय बोधक। छाता लेकर जाओ क्योंकि वर्षा होने लगी, क्योंकि क्या है हमारा? समुच्चय बोधक। झूठ मत बोलो अन्यथा पिटाई हो जाएगी, अन्यथा क्या होगा हमारा? समुच्चय बोधक। विस्मयादिबोधक। छी कितनी गंदगी है, वाह कितने सुंदर फूल हैं, ओह पेट में बहुत दर्द है। आपने देखा ऊपर दिए गए वाक्यों में शब्द छी, वाह तथा ओह मन में आए घृणा, आश्चर्य एवं दुख के भावों को प्रकट कर रहे हैं। ये विस्मयादिबोधक शब्द हैं। अतः हम कह सकते हैं कि जो शब्द हर्ष, भय, शोक, घृणा आदि के भावों को प्रकट करते हैं विस्मयादिबोधक शब्द कहते हैं। ऐसे शब्द जिन्हें हमारे अंदर से अचानक से शब्द निकलते हैं, जैसे किसी का दुख हमने सुना या फिर किसी का मतलब कुछ ऐसा हमने देखा तो अचानक से भाव निकले, वो हमारे क्या होते हैं?
विस्मयादिबोधक, जैसे हमने बहुत सुंदर चीज़ देखी, वाह कितने सुंदर फूल है, तो वाह क्या हुआ हमारा विस्मयादिबोधक। आपने कहीं गंदगी देख ली, छी कितना गंदा है, तो एकदम आप कहने लगते, तो ये क्या हुआ हमारा विस्मयादिबोधक। विस्मयादिबोधक की सबसे बड़ी पहचान होती है कि इसके बाद में विस्मयादिबोधक का चिन्ह लगा होता है। अतः हम कह सकते हैं जो शब्द हर्ष, भय, शोक, घृणा आदि के भावों को प्रकट करते हैं उन्हें विस्मयादिबोधक कहते हैं। कुछ अन्य विस्मयादिबोधक के शब्द कौन से होते हैं? छी, हट, वाह, ये, क्या, ओह, उई, तौबा तौबा, हाय, आह, उह, हा, अच्छा, अरे, अजी, जी, हाँ आदि। ये सारे क्या हमारे विस्मयादिबोधक शब्द कहलाते हैं। धन्यवाद।